नमस्कार, स्वागा थे आप सभी लोगों का, आपके अपने ओलाइन इस्टिटूट टार्गिर वितालोक में मैं रभी तिवारी फिगर काउंटिंग के दूसरे हिस्से के साथ मैं आपके समख चुपस्तित हुआ हूँ इससे पहले मैंने आपको फिगर काउंटिंग का पहला हिस्सा बताया था जिसमें हम लोगोंने तिर्भुजों से संबंद सभी बातें की थी फिगर काउंटिंग एक ऐसा महत्तपूर टॉपिक है कि आप कोई भी परिक्षा दे रहे हो चाहे वो PCS की परिक्षा हो, चाहे वो खर्ण सिक्षातकारी की परिक्षा हो चाहे वो SuperTED की परिक्षा हो या प्रदेश में होने वाला कोई भी एक्जाम हो इसमें फिगर काउंटिंग आप से जरूर पूछा जाता है आज के हिस्से में हम लोग बृत्त की बात करेंगे, घन की बात करेंगे, आयत की बात करेंगे, बर्द की बात करेंगे और समानतर रेखाओं के युगमों की बात करेंगे कोशिस करूँगा आपकी परिच्छा के लिए जितना उपयोगी है उतना figure counting में आज आपको जरूर बताओ ताकि आपके दो-तीन नंबर जो इस हिस्से से बनते हैं वो आपके पूर हो जाए इसी किरम में आईए हम लोग आज की कच्छा की सुरुबात करते हैं सबसे पहले यह देखते हैं देखे संस्थान की तरफ से एक सूचना आपको प्रदान कर दूँ कि हमारे हाँ सुपर टेट और बी यो दोनों ही बैच संचालित हो रहे हैं सुपर टेट का बैच मिलकुर नया है आप मैंसे अभी भी अगर जो लोग सुपर टेट में जुड़ना चाहते हैं तो है वह वह वाट्सप पर एंट्री सुपर टेट लिखकर इस नंबर पर भीजने हैं जैसे ही आप इस नंबर पर भेजेंगे हमारी टीम आपसे संपर्ट करेगी और एक घंटे में आपका एड्मिसन सुनिश्चित हो जाएगा क्योंकि आप देर मत करिए खंडे सिक्चात कारी के लिए अगर आपको एड्मिसन लेना है तो ये बैच भी हमारा चलना है लगबग लगबग 20 दिन इस बैच को हो गया है लगाता है सदस इस बैच से भी जोड़ना है अगर खंडे सिक्चात कारी के लिए आपको एड्मिसन लेना है प्रेवेश लेना है तो आप इस नंबर पर एंट्री लिखकर भेज दीजिए तो हमारी टीम आप से संपर्ख करेगी और बहुत जल्ली आपको खंड़ी चातकारी के बैस से जोड़ दिया जाएगा या इस प्रॉलिंग में जो नंबर चलना है उन नंबर्स पर फॉर्म करके भी आप हमारे बैस से जोड़ सकते हैं आईए समय ना विले ब्यार्थ करते हुए तुरंथ हम लोग सुरुवात करते हैं आज के टॉपिक की जब मैंने आ हमारी खुबसूरा तांखों को यह सुन्दर चीजे दिखाई दे रही है आए आज फिर देखते हैं कि आपकी खुबसूरा तांखों को क्या क्या दिखाई दे रहा है तिर्वुच के उसी फिखर से हम लोग आगे बढ़ाते हैं और अगर मैं एक ऐसी आकृती आपके आकृती में हम इस तरीके से लाइन खीशते हैं इस से पहले की आकृती मैंने आपको बताई थी और मैं अगर यहां से आपसे पूछ लूँ के इस आकृती में आपकी खुबसूरा तांखों को कितले तिर्वुच दिखाई दे रहा है तो आपका उत्तर क्या होगा पहले जंसन इंप्रेक्ट के दो होंगे यह भी जंसन इंप्रेक्ट है इस जंसन इंप्रेक्ट के भी दो होंगे मैं इस आकृती को एक बार पूर कर दूं यहां पर यह आकृती यहां से ऐसी होगी अब यह आकृती पूर है है ना इस जंसन इंप्रेक्ट के भी दो होंगे और इस दो नए ट्राइंगल देता है, दो तिर्भुजों का जंसन इंपेक्ट, यहां पर गौर से देखिए, तीन तिर्भुजों का जंसन इंपेक्ट है, और यह तीन तिर्भुजों का जंसन इंपेक्ट, एक नया प्रस्पर ट्राइंगल यहां पर दे देगा, जो इस से पहले इस इसको काॉंट करने के बाद अगर हम देखें तो यहां पर त्रभुजों की संख्या जो कुल हो जाएगी, वो कितनी हो जाएगी आपकी, 29 हो जाएगी, क्लिएर तो यहां पर इस आकरती में जो त्रभुजों की बास्तिक संख्या होगी आपकी वो कितनी होगी 29 होगी आईए अब यहां से हम लोग बात करते हैं आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहां से कि हम वर्गों की संख्या को कैसे गिनते हैं जब आपकी परिक्षा होती है तो हाँ पर सवाल आता है कि वर्गों की संख्या क्या है ध्यान दिजिए वर्गों की संख्या क्या है अब वर्गों की जो संख्या होती है वो दो आकृतियों में होती है एक तो वर्गों की संख्या होती है आयत में और ये एक वर्गों की संख्या होती है वर्ग में इसका मतलब है जब परिक्षा में सवाल पूछा जाता है तो आपसे कोई ये नहीं बताया जाता कि आपको आयत में वर्ग में वर्ग निकाल ले हैं कि वर्ग में वर्ग निकाल ले हैं वलकि आप से ये पूछा जाता है कि दी हुई आकृती में वर्गों की संख्या क्या होगी अब वो आकृती आयत है कि वर्ग है यह आपको तैक करना पड़ेगा अगर आपन ये तेकर लिया कि वह आकृती वर्ग है तो आप वर्ग में वर्गों की संख्या निका लेंगे यहाँ पर में एक चीज आप लोगों को इसपश्ट कर दू कि जब हम वर्वल reasoning में होते हैं या हम आंकिक मान जब कहीं हल कर रहे होते हैं तो हम वर्ग और आयत को बहुत आसानी से पहचान सकते हैं लेकिन non-verbal reasoning में होते हैं तो हम वर्ग और आयत को आसानी से नहीं पहचान सकते जैसे माल लिजेकर यहां पर लिखा है कि किसी आकृती में वर्गों की संख्या क्या है तो सबसे वड़ी चुनोती यहां पर आपके सामने यह है कि हम उस आकृति को कैसे पहचाने कि दे हुई आकृति वर्ग है या आयत है सबसे पहले तो नहीं देखना है तो देखिए मैं अंतर आपको ऐसे स्पष्ट करूं माली ज़िए हम वर्वर आयत है अगर मैंने यहां पर एक आकृति बनाई और मैंने यहां पर लिखा पांच पांच और पांच तो आपने कहा चारों मुझा बराबर है और दी हुई आकृति क्या होगी उताइए वर्ग होगी आपने आसाली से पहचान लिया अब नॉन्बर्वल में जब हम होते हों तो non-verbal में हम कैसे पहचानत है, माल लीजिए, अगर हम दो एक जैसी आकृति यहाँ पर बना दे, जैसे मैंने यहाँ पर एक आकृति खींची यहाँ पर, ऐसे, और लगवग लगवग, इसी से मिलती जुलती, हमने एक और आकृति यहाँ पर खींची इस परकार से, यहाँ पर एक और आकृति खींची इस परकार से, मैंने कहा, कौन सी आकृति वर्ग है, कौन सी आकृति आयत है, अब आपके पास आंकिक मान तो लिखा नहीं है, तो हम तै कैसे करेंगे कि कौन सी आकृति वर्ग है, और कौन सी आकृति आयत है, गौर से यहाँ पर देखिएगा, यहां पर टै करने का केवल एक ही रास्ता है, हम रो और कॉलम्स की संख्या को गिल लेते हैं, जैसे यहां पर हमने गिना एक, दो, तीन, इस तरफ की जो आकृती होती है, जो यहां पर आकृती होती है, छेते जिसको कहते हैं रो, पंक्तियां, और इस तरफ की जो आकृती होती इसको कहते हैं column is thumb और यहाँ पर हमने जब column गिने तो कित्ते होगा है? चार जब row की संख्या column की संख्या के बराबर ना हो तो दी हुई आकिर्ती जो होगी आयत होगी केवल एक ही तरीका है इसको पहचानने का जब row is not equal to column when row is not equal to column तो दी हुई आकिर्ती जो होगी वो क्या होगी? आयत होगी द्यार रखिये अब यहाँ पर हमने गिना एक, दो, तीर और एक, दो, तीर अगर row और column की संख्या बराबर है when row is equal to column तो दी हुई आकिर्ती क्या होगी? वर्ग होगी इस आकिर्ती की पहचान आप स्वयम करेंगी वर्गों की संख्या यहाँ पर लिखा होगा लेकिन दी हुई आकिर्ती की पहचान आप स्वयम करेंगे अगर आपने पहचान लिया कि दी हुई आकिर्ती आयत है तो आप आयत में वर्गों की संख्या निकालेंगे और अगर आपने पहचान लिया कि दी हुई आकिरती क्या है बताइए वर्ग है तो आप वर्ग में वर्गों की संख्या निकालेंगे केवल पहचान ही कथिन है पहचान आसान हो गई तो आपकी खूबसूरत आखें इसको तुरंत देखने लगेंगी कितने आया थे कितने वर्ग है आए एक स्टेप आगे लेते हैं है ना जब आनंद आए तो कमेंट से भी आनंद वाले किया करिए नीचे आए जैसे माली जी यहां पर हम लोग देखें यहां पर सबसे पहले हम हम देखते हैं वर्ग में वर्गों की संख्या कैसे ग्याद करते हैं वर्ग में वर्गों की संख्या को हम कैसे ग्याद करते हैं सबसे पहले हम इसको देखते हैं जैसे माली जी मैंने कोई आकृति बनाई यह आकृति मैं बढ़ा रहा हूं आपके सामने और यहां पर मैंने लिखा इस आकृति को हमें यहां पर calculate करना है एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच अब रो इस इकल टू कॉलम तो आप यह तो तैक लिए कि आकृति वर्ग है अब वर्ग में वर्गों की संख्या गिननी है तो अब हम इन सब को गिनेंगी नहीं प्यार रखिए अगर हमें वर्ग में वर्गों की संख्या गिननी है तो हम इसको गिनने की जरूरत नहीं है या तो हम row का square करके जोड़ देंगे और या तो हम column का square करके जोड़ देंगे या तो हम row का square करके जोड़ देंगे और या तो हम column का square करके जोड़ देंगे तो यहाँ पर देखिए यह कितना होगा 25 यह कितना होगा 16 यह कितना होगा बताओ 9 ये कितना होगा चार और कितना होगा एक सब को यहां पर जोड़ने अगर हम तो 6 5 11 29 20 24 24 25 दो कैरी किया और दो और एक तीन दो कितना हो गया पांच तो दी हुई आकरती में जो वर्गों की संख्या होगी वो कितनी होगी बता ये पच्पन होगी तो आसान तरीका है अगर आकृति वर्ग है तो या तो हम रोका करके जोर देंगे या तो हम कॉलम का स्वार करके जोर देंगे आप अगर इदी जैसे एक आकृति में आपके समक्ष पृस्तुत करता हो चलिए मैं कहूं इस आकृति में वर्गों की संख्या क्य करिए मैं पर रहा हूँ आपके कमेंट चलिए एक दो तीन और एक दो तीन तुरंट देखना है तो बताओ तीन तरका नौ दो दो नी चार और एक है नो चार तेरा एक चौदा तो यह साकृति में वर्गों की संख्या कितनी होगी चौदा अब हमें गिनने की जवर्ग नहीं ह अब अगर हमें कहा जाए कि आयत में वर्ग निकाल लें तो वर्ग में वर्ग हो गए तो हम आयत में वर्गों की संख्या को कैसे निकालेंगे जैसे यहाँ पर हम अगला टॉपिक लेते हैं आयत में वर्गों की संख्या वर्गों की संख्या आज मैं आपको समानता बनाऊंगा और क्यूब को कैसे गिना जाता है जो 3D आकरतिमें क्यूब सोते हैं जिनको आप रेलवे का साइखो भी कहते हैं उनको कैसे काउंट किया जाता है उसकी एक काउंट में आपको बताऊगा वह बहुत आसान होता है बस थोड़ा साओ पाने रहे देखते रहे अब आ एक दो तीन चार पांच छे साथ सीखते चलिए हो गया यह आप ने देखा साथ हो आप ने देखा पांच है इसको अगर हम यहाँ पर देखें तो यह आयत है क्योंकि मैंने आपको बताया है रो इस नौट इक्वल टू कॉलाम तो दी हुई आकिरती क्या होगी रेक्टेंगिल होगी आयत होगी अब हमें इस आयत में वर्गों की संख्या निकाल ली है तो हम कैसे निकालेंगे देखे को छोड़ दिजिे अब आप इस आखिरती को छोड़ दिजिए अब आप यहीं से नीचे आना शुरू करिए कैसे 7 x 5 तो अब यह ये, एक-एक कम करिए 6 x 4 फिर एक कम करिए 5 x 3, फिर एक कम करिए 4 x 2, फिर एक कम करिए 3 x 1 अगर हमने यहां पर ऐसे कर लिया तो इसका मतलब यह क्या होता है 35 होता है यह क्या होता है 24 होता है यह क्या होता है 15 होता है यह क्या होता है 8 होता है यह क्या होता है 3 होता है अगर हम इन सब को जोड़ दें मतलब आपको कहां तक calculate करना है जैसे ही कहीं भी एक आजाए आपकी कैलकुलेशन क्या हो जाएगी रुक जाएगी अगर हम इसको जोड दें तो पांचो चार नौपांच चाउदा और चाउदा और आट कित्ता हुआ बाइस और बाइस और तीन कित्ता हुआ 25 दो कहरी किया यहां पर 32-5-27 और 85-85 हो गया तो इस अभीष्ट आवकिर्ती में वरगों की संख्या कितनी होगी बताइए 85 होगी तो हमारा उत्तर यहां पर क्या होगा 85 होगा बहुत जैमत उठाने की जरूरत नहीं है आसान कैलकुलेसर होती है गिनते वो हैं जो बाहु बली होते हैं और बाहु बली बहुत बाहु बली वाला काम करते हैं क्योंकि अगर हम इसमें पचासी गिनने के लिए गए तो इसका मतलब हम बाहु बली है एक्जाम में हमें बाहु बली नहीं बनना है exam में हमें smart बनना है क्योंकि वो बाहू बल दिखाने का समय नहीं है वो 20-20 खेलने का समय है और उसमें यहां से आपको काम लेना है क्योंकि यहां से अगर आप काम नहीं लेंगे तो ऐसी knowledge आपकी किसी काम की नहीं है जो आपकी time के साथ नहीं है अगर आपने इसको गिनने में तीन मिनिट खराब कर दिये मैं वादा करता हूं पचासी नहीं गिन पाएंगे क्योंकि बहुत सारे वर्ग इसमें होंगे पहले एक-एक के वर्ग होंगे फिर दो-दो के वर्ग होंगे फिर तीन-तीन के वर्ग होंगे तो calculation कैसे करेंगे तो ऐस का टॉपिक भी क्या हो जाए हल हो जाए और कठिर मी न लगे इसी प्रभित्ति का एक सवाल आपको देता हूं चलिए अगर माल लीजे मैंने आपको एक आयत दिया कुछ इस तरीके से चलिए मैंने कुछ इस तरीके से एक आपको आयत दिया है ना और मैंने कहा किस आयत मैं आयत है चलिए मैंने आपको यहां पर एक आयत दिया यहां पर चलिए है ला इस तरीकी से आयत दिया आप पहले तो काउंटिंग करेंगे जब काउंटिंग करेंगे तो कहेंगे एक दो तीन चार पांच और एक दो तीन चार पांच है अब आपने समय लिया कि आयत है को एक आं नहीं आएं दौनों तरफ की सबसे बड़ी संख्याओं को लेना है तो यहां की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी छह और यहां की क्या होगी पाज multiply करिए 6 multiply by 5 5 multiply by 4 4 multiply by 3 3 multiply by 2 और 2 multiply by 1 एक एक नीचे करते हुए आईए और तब तक नीचे करते हुए आईए जब तक एक ना आ जाए अब 30 A हो गया 20 A हो गया 12 A हो गया 6 A हो गया और 2 A हो गया अगर हम इन सब को जोड़ दे तो बताइए 6 और 2 आर्दो 10 0 कितना केरी किया बताइए यहाँ पर 1 केरी किया और 3 और 2 5 आप चलते हैं चो कठिन होता है आयतों की संख्या को समानतर रेखाओं के युगमों को कैसे गिनते हैं आयतों की संख्या और समानतर रेखाओं के युगमों को अगर हमें गिनना हो तो हमें कितनी महिनत करनी पड़ेगी इस पर हम बात करते हैं इसी एनर्जी के साथ सभी टीचर खंड सिक्षातकारी में PCS में और यहां पर सुपर्टेट में धुआधार तरीके से जुटे हुए ह अगर कहीं भी कोई दिक्कत हो और लग रहा हो कि आपके अपनी लक्ष को प्राप्त करना है या किसी परिक्षा में आपको आना है या आपको वहां पे कोचिंग नहीं मिल लए जहां सुदूर छेत्व में आप है या आपने कहीं कोचिंग की है तो वो गुरवत्ता नहीं मि फ्रेस है बिल्कुल फ्रेस है आज से पड़ाई शुरू है अना खंडे सिक्चात कारी में भी आप आराम से कबर कर सकते हैं अभी कुछ नहीं बिगड़ा है तो आप फोन उठाइए नमबर घुमाईए और बागी तो आप जानते ही हैं आए अगला टॉपिक हम लोग यहां प आयतों की संख्या पहले इसको देख लेते हैं फिर घर्ण वाले को देखते हैं क्यूप्स को कैसे गिनते हैं क्लियर आयतों की संख्या आईए अब यहां पर देखिए समांतर रेखाओं के उगमोर आयतों की संख्या को हम कैसे यहां पर तयार करते हैं इसको भी हमें समझ र करेंगे समानतर रेखाएं क्या होती हैं जैसे यहां पर दो रेखाएं हैं मैंने कहा A और B समानतर रेखाओं का मतलब यूग का मतलब होता है यूग का मतलब तो आप जानते ही होंगे पेयर यूग का मतलब क्या होता है पेयर पेयर कब बनता है जब दो होने चाहिए अगर हम क के साथ बनाया या हम कह सकते हैं B ने A के साथ बनाया आसान सी बात है अगर हम इन रेखाओं को ऐसे खीच दे और मैं आप से पूछू कितने योगम बनना है C और D यहाँ पर तो आप कहेंगे सर एक ही योगम बनना है चाहे तो C ने D के साथ बनाया या तो D ने C के साथ बनाया युगम यहाँ पर एक ही होगा अब आपसे प्रिश्ण पूछा गया अगर हम दो रेखाओं को ऐसा खींचते हैं और मैं कहूँ दी हुई प्लस की आकरती में समानतर रेखाओं के कितने युगम होगे तो बेटा यहाँ कोई युगम होगा नहीं क्योंकि समानतर का मतलब क्या होता है कि वो रेखा एक दूसरे के तरलल होनी चाहिए तब ही युगम होगा और यहाँ पर युगम इसलिया नहीं होगा क्योंकि दो रेखाओं तो हैं लेकिन कोई रेखा एक दूसरे के समानतर नहीं है यहाँ पर यह रेखा किसी के साथ युग्म नहीं बना रही है और यह रेखा भी किसी के साथ युग्म नहीं बना रही है और वो रेखा भी किसी के साथ युग्म नहीं बना रही है सबलवे आई बात कोई रेखा किसी के साथ युग्म नहीं बना रही है तो इसका मतलब है इस आकिर्थी में समानतर लेखाओं का कोई भी योग में नहीं होगा देखिये सबाल कितना भी कठिन हो हमारे common sense से ही विटा हल होता है कोई IS में भी वही चीज पूछी जाती है PCS में भी वही चीज पूछी जाती है वीयों में भी वही चीज पूछी जाती है, बसरते कुछ टॉपिक को जब आपने पढ़ा, तो आपका नजरिया कितना था, कोई टॉपिक कथिन नहीं है, इस दुनिया में जिस टॉपिक में आप इंट्रेस्ट ले लें, वो टॉपिक आसान है, जिस सब्जेक्ट में आप इं नहीं, छोड़्ये माँ छेड़िये, जब तक उच टॉपिक को छेड़िये, जब तक वो आपको आना जाये, और आने के बाद ही छोड़ लीजिए, है ना, क्या है, या तो मानने लीजिए कि नहीं आएगा, या तो ठाने लीजिए कि करके मानेंगे, जो लोगों मान लिये कि नहीं आईगा, उनको नहीं आया बहुत से लोग केते हैं हमारी गलित कमजोर है हमारी अंग्रे जी कमजोर है, हमारी reasoning कमजोर है कोई के शर्वस्ता कमजोर है, क्यों कमजोर है आपने उसको छोड़ के रखा है अगर आप ठान लेते कि जब तक हम ये समझ नहीं लेंगे, जब तक हम आगे नहीं बनेगे, तो आज जैसे आप और topics में at home में दक्ष है, वैसे आज आज आप उस topic में भी at home होगे, दक्ष होगे, तो आज से किसी चीज को छोड़ना नहीं है, छेड़ना है, और जब तक उसक उठाने रहना है, जब तक कि वो topic आपको आना जाए, तो यहाँ पर बता बटा समानतर रेखाओं के कितने योगम होगे, कोई योगम नहीं होगा, क्योंकि कोई रेखा किसी के समानतर है ही नहीं, अगर मैं एक लाइन और खिदू, अब एक योगम होगा, क्योंकि इस रेख रेखाओं का मामला था, लेकर सपोच करिए, कि अगर ये दो रेखाओं ना होके, मैं बहुत सारी रेखाओं खेच दूँ, और मैं कहूँ कि यहाँ पर जो रेखाओं खेची गई है, ये रेखाओं, या मैं सवाल को लेंग्विज में भी पूच लूँ, एक, दो, तीन, च चुपके से आपसे, कि एक प्रिष्ट पर नो रेखाओं खेची गई है, बताए, इन नो रेखाओं को खेच के सेगमेंट को गिन देंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, याद रखियेगा, रेखाओं की संख्या जितनी होगी, सेगमेंट की संख्या एक कम होगी, फिर कहरा हूँ, रेखाओं की संख्या जितनी होगी, सेगमेंट की संख्या उससे हमेजा एक कम होगी, अगर बेटा रेखाओं यहाँ पे 9 है, तो सेगमेंट कितने होगे, आठी होगे, गिन लीजीए उसको, आठाशाथ 15, 15, 16, 21, 5, 26, 26, 34, 33, 32, 35, 36, इस आकि पर देखे आप यह भी 가 smelled combination है यह भी पी production combination है आराम से हो जाएगा information combination से करते हैं तो भी आनाम नहीं लेना है इसए घीच दिया और मैंने कहा कि बताइह समानतर रेखाओं के कुल कितने अग्म हैं तो आप कहेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच, चार, नो, तीन, बारा, दो, चौदा, एक, पंद्रा, पेसा कृति में समानतर लेखाओं के पंद्रा युग है, अगर इसी को मैं आपसे पर्मुटिशन, कॉमिनेशन से बनाता, तो टोटल लेखाएं कित्ती थी, आप कहते हैं, नो, तो मैं कहता है, 9C2, और फिर मैं इसको अगर फेक्टोरियल से हल्ट करता, तो मैं कहता है, नो गोणे आठ वोटे, दो गोणे एक, और आप कहते हैं, और आप कहते हैं, दो चोखो हो जाएगी जैसे मैं आपको यहां पर समझाने की कोशिस करता हूँ माल लिजिए हमने अलग-अलग जो रेखा है खींची थी अगर हम इन रेखाओं को इखटा कर दे कैसे इखटा कर दे जैसे मैंने कहा चलिए चलिए देखिए आप मैं इखटा करता हूं को देखिए कैसे यह यह खींचा और फिर मैंने यहां पर कुछ अलग रेखा धुक्ते एख hai लो अभर है है Tout मैंने कहा इस पुरी आप्रती में सवांतर रएखाऊं के इस न क्या हैं cancer कितने न हैं यह जुझा zg gaan क्या अगर यहां पर आप देखें तो हम अलग लग यूग्म को गिनेंगे क्योंकि मैंने आपको समझाया था ये रेखा कभी इस रेखा के साथ यूग्म नहीं बना सकती और ये रेखा कभी इस रेखा के साथ यूग्म नहीं बना सकती इसका मतलब है जो ऐसी रेखा हैं वो परस पर यूग्म बनाएंगी और जो ऐसी रेख होंगे उनको गिन लीजे एक, दो, तीन, चार पांच, छे और यहां पर भी पताईए कितने होंगे तो आप कहेंगे सर, 21 होंगे अगर मैं कहूं कि इस पूरी आकृती में समानतर रेखाओं के कुल कितने योगम है तो आप कहेंगे सर 21 और 21 को जोर दीजिए इस पूरी आकृती में समानतर रेखाओं के 42 योगम है इस पूरी आकृती में समानतर रेखाओं के मैं पूछू कितने योगम है तो आप कहेंगे सर इस पूरी आकरती मैं समान तर दिखाऊं कि कितनी युग मैं बताइए 42 युगम हो गए 21 इस तरफ से हो गए 21 इस तरफ अब मैं आपसे यहीं एक पुर्षन और पूछना चाहता हूँ इसको मैं यहां से उठा के इस तरफ सिप्ट कर दू दो बेसिक बिटा यहां पर आपको सीखने हैं अगर मैं यहां पर कहूँ कि कुल युगम कितने हैं तो आप दोनों 21 को क्या कर देंगे जोड़ देंगे और यहां पर युगमों की संख्या कितनी हो जाएगी 42 हो जाएगी लेकिन मैं आप एक कलर बदल के अगर आपसे पूछ लू कि इस आकिरती में आयतों की संख्या क्या होगी तो गिनेंगे वही जो बाहु बली है गिनेंगे वही जो बाहु बली है है ना और करेंगे वही जिनको पास होना है तो आप देखे आयतों की संख्या आप देखनी है तो आयतों की संख्या जब किसी भी आकृती में देखनी हो तो हम क्या करते हैं दोनों समांतर रेखाओं के युगमों का आपस में गुणन फ़ले कभी भी अगर हमें समानतर रेखाओं की संख्या निकाल ली है तो हमें क्या करना पड़ेगा बताइए दोनों समानतर रेखाओं की युग्मों का अपस में गुणनफल करना पड़ेगा तो यहां पर हम आराम से कहेंगे 21 बुणे 21 मतलब अगर हमें आयतों की संख्या निकाल ली है तो दोनों तरफ का जोड़ करना है भले समानतर रेखाओं की युग्मों पूछे जाएं चाहें नहीं पूछे जाएं लेकिन हमें दोनों तरफ एड़ करने के बाद इनका परस पर गुणा करना ही पड़ेगा इसका और कोई बिकल्पी यहां पर नहीं है अब आप 21 का 21 में गुणा करके मुझको बस यह बता दीजिए कि आपका उत्तर कितना होगा जितना आएगा वही आपका उत्तर होगा आप सभी लोग भले प्रीमियर चला है लेकिन मैं घर में बैठके आपके कमेंट पर रहा हूं आप लोग कम समानतर देखाऊं कि अगर मैं पूंचू कि इस आकिरती में कुल कितने हिम होगे ंबताइए यहां पर एकमों की संख्यास समानतर देखाऊ कि अपि होगी उत्तर कर दीजिए जल्दी से तो फिर हम लोग यहां-पर आगे बनें ऑने बताईए तो आप नसा बहुत साहरे यह कुछ सभी आए हैं यहां पर होगा 441 किता होता है 441 तो यहां पर समानतर देखाओ कि जो होंगे वो कितने होंगे बताईए 441 हो जाए एक प्रस्न में अगर मैं आपको दूँ चलिए मैं एक व्यवाब उस सभी आपको दू जसमें मैं दोनों चीजे maior आप से पूंछना चाहूं चलिए दोनों ही चीजे मैं आपसे पूंछना हो मैं अदो पूंच हो कि बताईए इस आकर्ति में चलिए जल्ली करेंगा इस त motherfucker Eagle ऑ बावावर कुल योगम कितने होगए तो हम कहेंगे 15 प्लस 10 बरावर किते हो गए 25 और अगर मैं आपसे कहूं कि आयतों की संख्या कितनी होगी तो दोनों का परस्पर गुड़ा कर देंगे तो दस गुणे 15 यह कितनी हो जाएगी तो आप कहेंगे 150 तो इस अभी स्टाक किरती में आयतों की संख्या किते नहीं हो जाएगी बताइए तो आप कहेंगे सर 150 आयत यहाँ पर हो जाएगी अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो अब जो आपका अगला टॉपिक बनता है यहाँ पर फिगर काउंटिंग में उसको हम कहते हैं घनों की संख्या घनों की संख्या गिनना या इसी को हम कहते हैं क्यूब्स 3D क्यूब्स गिनना और इसी को हम कहते हैं रेलेवे का साई को और इसी को हम कहते हैं इटों की संख्या को गिनना इटों की संख्या को की गिनती करना तो इटों की संख्या को हम कैसे गिनते हैं इसको हमें इसमें देखना हैं क्लिए कैसे है मीटों की संख्या को गिनते हैं 3D फिगर्स में यह फिगर्स भी आप से पूछे जाते हैं और इसके अलावा एक जो आकृति होती है इसमें अभी आपका बचा है कि बृत की संख्या को कैसे गिनते हैं और एक आकृति होती है जिसमें मिस्रित आकृतियां भी आपको देखनी है तो आज गला थोड़ा सा जवाब दे रहा है आज इतना ही पढ़के संतुष्ट कर लेजिए कल परसो एक और जबर इसको जरूर लिखिए और जबर्जस्त तरीके से पढ़ाई करिए अपना ख्याल लखिए अपने अच्छे अच्छे फीडबेक्स हमें जरूर दिए थैंक यू सो माच लव यू आल टेक के यार आप हमें कहां से देख रहा है यह जरूर लिख है टार्गर में तालोग ऑनल इसक्राइब करे टार्गर लिखफ अविए थैंक यह जरूर आप हमें जरूर लिख हमें वह में जरूर लिखिए झसलिए औरूर लिख विएह गयोग यह जरूथंग हमें जरूर दिएश्बर कर दो